अस्सलाम वालेकुम नाइन्थ क्लास। आज हमने जो टॉपिक स्टार्ट करना है that is respiration. तो बच्चों, अक्सर आप लोगों के जहन में एक सवाल आता है कि रेस्पिरेशन है क्या। बेसिकली रेस्पिरेशन की दो टाइप्स हैं, आपकी बुक में नहीं है बट मैं आपको कॉन्सेप्ट देने के लिए समझा रही हूँ। इसकी दो अगर हम कैटेगरीज बना लें, एक को कहते हैं ऑर्गेनिज्मिक रेस्पिरेशन और दूसरी को कहते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन। अब तक जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं छोटी क्लासेस में, वो कहते हैं रेस्पिरेशन इज़ ब्रीथिंग, सांस लेना, यानी एयर को अंदर लेके जाना और एयर को बाहर फेंकना, ये रेस्पिरेशन है। नो डाउट कि ये रेस्पिरेशन है, बट हम इसे ऑर्गेनिज्मिक रेस्पिरेशन कहते हैं, बड़े पैमाने पे रेस्पिरेशन। आप सांस लें, अंदर लेके जाएं, इनहेलेशन कहलाता है, बाहर फेंकें, एक्सहेलेशन कहलाता है। This whole process is called breathing. इसे आप ब्रीथिंग भी कह सकते हैं। दिस इज़ ब्रीथिंग, सांस लेना। इसके आगे दो कैटेगरीज हैं, मैंने अभी बताया, इनहेलेशन है, ये आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ना है टॉपिक। आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो है सेलुलर रेस्पिरेशन। सेलुलर रेस्पिरेशन क्या होता है? सेल के अंदर रेस्पिरेशन क्या है? आपने खाना खाया, खाने में ग्लूकोज है, ग्लूकोज आपके सेल में गया, सेल ने उसको ब्रेक किया और ब्रेक करके उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ हुई, वाटर रिलीज़ हुआ और द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग उसमें से निकली energy in the form of ATP, adenosine triphosphate, stored energy. We can call this bank. ये बैंक है आपकी बॉडी का, यहाँ पर एनर्जी स्टोर होती है, ज़रूरत पड़ने पर यहाँ से एनर्जी रिलीज़ हो जाती है। सेलुलर रेस्पिरेशन हमारा आज का मेन टॉपिक है, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, हम ऑर्गेनिज्मिक रेस्पिरेशन नहीं पढ़ रहे, हम सेलुलर रेस्पिरेशन पढ़ रहे हैं। इसमें ग्लूकोज टूटता है और बना देता है एटीपी, ठीक है। ये हो गई हमारी सेलुलर रेस्पिरेशन का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट। मैं अगर आपके लेवल पे होती तो मेरे जहन में ये सवाल आता कि हम तो ग्लूकोज नहीं खाते, हम तो कुछ भी खा सकते हैं, हम तो टॉफ़ी भी खा सकते हैं, हम तो बर्गर भी खा सकते हैं, हम तो कुछ भी खा सकते हैं। तो ज़रूरी तो नहीं है कि हमने जो चीज़ खाई है उसमें ग्लूकोज हो। देखें, हम ना मेन चीज़ के ऊपर आपके लेवल पे बात करेंगे। हम ज़्यादातर खाते हैं रोटी, ठीक है, ब्रेड खाते हैं, रोटी खाते हैं, ये सारे कार्बोहाइड्रेट्स हैं। ग्लूकोज जो है वो एक यूनिट है कार्बोहाइड्रेट का। तो ग्लूकोज को मेन एनर्जी सोर्स कंसीडर किया जाता है। इसमें कोई शक नहीं कि हम प्रोटीन से भी एनर्जी निकाल सकते हैं, हम लिपिड से भी एनर्जी निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम यहाँ ग्लूकोज के लेवल पर बात करेंगे, आपके लेवल पे ही रहेंगे, आगे नहीं जाएंगे। लेकिन ये बात याद रखें कि हम प्रोटीन और लिपिड से भी एनर्जी निकाल सकते हैं, हमारी बॉडी के अंदर ऐसे साइकिल्स मौजूद हैं। बहरहाल रेस्पिरेशन क्या है? रेस्पिरेशन की मैं डेफिनेशन एक तो ये कहूँगी, पहली बात मैं इसके लिए कहूँगी कि ये एक एनर्जी मेकिंग प्रोसेस है। एनर्जी मेकिंग प्रोसेस, ऐसा प्रोसेस जिसमें एनर्जी बनती है। अब आप रिमाइंड करें, जब मैंने आपको फोटोसिंथेसिस पढ़ाया था तो मैंने कहा था photosynthesis is food making process. बच्चे रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस को कंफ्यूज कर लेते हैं। फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन बिल्कुल एक दूसरे के रिवर्स हैं, उल्ट हैं। इसमें एनर्जी बनती है, उसमें फूड बनती थी। एनर्जी मेकिंग प्रोसेस है। ये होता कहाँ पे है? It occurs in all living organisms. ये तमाम लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होता है, बड़ा छोटा एनिमल है, प्लांट है, जो भी है, सबके अंदर होगा। Because हर किसी को काम करने के लिए एनर्जी चाहिए, चाहे वो बैक्टीरिया है, चाहे वो एल्जी है, चाहे वो प्रोटोजोन है, चाहे वो एनिमल है, चाहे वो प्लांट्स हैं, हर सेल के अंदर सेलुलर रेस्पिरेशन हो रही है, क्योंकि हर ऑर्गेनिज्म को, हर जानदार को एनर्जी चाहिए, हर जानदार को। इवन आपको पलकें झपकने के लिए भी एनर्जी चाहिए। जो बंदा मर जाता है उसके एटीपी लॉक हो जाते हैं, तो वो अपनी पलकें भी नहीं झपक सकता। इसीलिए आपने देखा होगा अक्सर फिल्मों में और ड्रामों में जो बंदा मरने की एक्टिंग कर रहा हो तो उसकी आंखें बंद कर रहे हैं, उसको सीधा कर रहे हैं, because जब एटीपी लॉक हो जाते हैं तो आप लोग आंखें भी नहीं बंद कर सकते। इसको झपकने के लिए भी आपको एटीपी चाहिए। तो हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर रेस्पिरेशन हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक और टर्म इस्तेमाल करूँगी, मैं कहूँगी कि it is reverse to photosynthesis. ये फोटोसिंथेसिस के रिवर्स है। रेस्पिरेशन बड़ी अहम बात है, ये is reverse to photosynthesis. Photosynthesis के रिवर्स है ये। अच्छा, आप यहाँ पर देखते हैं कि फोटोसिंथेसिस क्या था। फोटोसिंथेसिस क्या है?
छः कार्बन डाइऑक्साइड के मालिक्यूल छः वाटर के मालिक्यूल से सनलाइट लाइट की मौजूदगी में मिले और बनाया C six H twelve O six plus six oxygen. छः कार्बन डाइऑक्साइड मिले छः वाटर मालिक्यूल से लाइट की मदद से। What is light? Light is energy, ठीक है, सोलर लाइट is energy. यहाँ पे एनर्जी अंदर आई है, ठीक है। तो ये क्या एंडरगोनिक प्रोसेस है, ऐसा प्रोसेस एंडरगोनिक, ऐसा प्रोसेस जिसमें एनर्जी यूज हो रही है। This is called photosynthesis. मैंने कहा रेस्पिरेशन बिल्कुल इसके रिवर्स है। अब हम लिखते हैं रेस्पिरेशन की equation, C six H twelve O six plus six oxygen gives out six carbon dioxide plus six water plus A T P. What is A T P? That is energy. ये कौन सा प्रोसेस है? This is exergonic process, ऐसा रिएक्शन जिसमें एनर्जी रिलीज हो रही है, इसमें एनर्जी ऐड हो रही है, इसमें एनर्जी रिलीज हो रही है। आप देखें फोटोसिंथेसिस की जो प्रोडक्ट थी ग्लूकोज और ऑक्सीजन, रेस्पिरेशन के वो रिएक्टेंट्स हैं, और रेस्पिरेशन की जो प्रोडक्ट है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, वो फोटोसिंथेसिस की क्या है, रिएक्टेंट है। तो ये दोनों बिल्कुल एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। इसके प्रोडक्ट इसके रिएक्टेंट्स हैं, इसके रिएक्टेंट्स इसके प्रोडक्ट्स हैं, तो साबित हो गया। एक और बात भी रेस्पिरेशन के बारे में कहते हैं कि respiration is oxidization of glucose. Side patch दिया हुआ है, respiration is oxidization of glucose, glucose की ऑक्सीडाइजेशन है। तो अगर हम यहाँ डायग्राम में देखें तो आप देखें ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज से बन रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहाँ से कार्बन भी था, ऑक्सीजन भी था, यहाँ भी कार्बन ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन गायब है। आपको याद है लॉस ऑफ हाइड्रोजन या लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन कहलाता था। यहाँ क्या हो रही है फिर? ऑक्सीडेशन। कैसे पता चला? देखिए कार्बन ऑक्सीजन तो यहाँ मौजूद है, यहाँ से हाइड्रोजन गायब हो गई है। Loss of hydrogen is called oxidation. तो रेस्पिरेशन को ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज भी कहते हैं। कंफ्यूज नहीं होना, ये एक साइड पैच में पूछा हुआ है। अच्छा, अगर हम यहाँ पे देखें तो ये जो ऑक्सीजन है ये कन्वर्ट हो रही है वाटर में, तो आप मुझे बताएंगे कि ये ऑक्सीजन और वाटर में क्या हो रही है? ऐड हो रही है हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं थी, यहाँ पे हाइड्रोजन आ गई। Addition of hydrogen is called रिडक्शन। ऑक्सीडेशन और रिडक्शन किसी जगह पे हो रही हो तो वहाँ पर क्या होता है, रिडॉक्स रिएक्शन। ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। ये बात प्रूफ हो गई कि respiration is oxidization of glucose. हम रेस्पिरेशन की एक और डेफिनेशन भी कर सकते हैं। हम कह सकते हैं कि cellular respiration energy yielding process है, इसमें एनर्जी बनती है। ये हमारे लिए यहाँ पर एनर्जी मेकिंग प्रोसेस है, मैंने लिखा हुआ है। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि वर्क के लिए एनर्जी चाहिए, वर्क नीड्स एनर्जी, वर्क के लिए एनर्जी चाहिए। अब वर्क सिर्फ हम तो नहीं करते, ये जो बाइक है, ये जो गाड़ी है, ये भी वर्क करते हैं, इसका मतलब है उनमें भी रेस्पिरेशन हो रही है। जी हाँ, बिल्कुल उनमें भी हो रही है, लेकिन that is not respiration, उसे कहते हैं कंबस्चन। बिल्कुल यही प्रोसेस होता है जो रेस्पिरेशन में हो रहा होता है गाड़ियों के अंदर, लेकिन हम उसे एक स्पेशल नाम देते हैं क्योंकि नॉन लिविंग में आप उसे रेस्पिरेशन नहीं कह सकते, आप उसे कहते हैं कंबस्चन। अब कंबस्चन में क्या होता है, जिस तरह रेस्पिरेशन में होता है कि ग्लूकोज के अंदर मौजूद सी एच बॉन्ड ब्रेक होता है, सी एच बॉन्ड ब्रेक टूटता है, सी एच बॉन्ड टूटता है, C H bond breaks and gives energy plus carbon dioxide plus water. अब ये जो सी एच बॉन्ड है, अगर हम लिविंग ऑर्गेनिज्म में देखें तो सी एच बॉन्ड होता है ग्लूकोज के अंदर, ये ग्लूकोज टूटेगा और आपको देगा एनर्जी। लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए ग्लूकोज ये कोई भी ट्रायोज भी हो सकता है, वो टूटेंगे और देंगे एनर्जी। सी एच बॉन्ड टूटेगा in the presence of oxygen और maybe in the absence of oxygen, ये टूटेगा और देगा आपको energy in the form of ATP, carbon dioxide, water. मैं कहती हूँ ऐसा ही प्रोसेस बिल्कुल आपके बाइक में हो रहा होता है, उसको कहते हैं combustion. We can not call that respiration, हम उसे रेस्पिरेशन नहीं कह सकते, हम उसे कहेंगे कंबस्चन। उसमें क्या होता है, जो आप पेट्रोल और डीजल डलवाते हैं वो ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ऑर्गेनिक कंपाउंड आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा, आपने नाइन्थ क्लास की केमिस्ट्री की ब्रांचेस पढ़ी थी, उसके अंदर आपने देखा था ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सारे हाइड्रोकार्बन आते हैं, यानी जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन होता है। उसके अंदर भी कंपाउंड में सी एच बॉन्ड होता है। जब आप लोग किक लगाते हैं बाइक को और बाइक स्टार्ट होता है, सी एच बॉन्ड ब्रेक होते हैं, माहौल से ऑक्सीजन यूज़ करता है इंजन, और उसके नतीजे में वहाँ पे बनती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वाटर बनता है। एनर्जी कौन सी बनती है? एटीपी नहीं बनते, वहाँ एक स्पेशल एनर्जी बनती है जिसे कहते हैं लाइट एंड हीट एनर्जी।
आपने देखा होगा चलाने के बाद अक्सर आपका जो इंजन होता है वो काफ़ी हॉट हो चुका होता है, that is heat energy, वो भी एनर्जी है, वो रिलीज़ होती है। और जो लाइट एनर्जी हीट एनर्जी मिल के क्या करते हैं, टायर्स को चलवाते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर सी एच बॉन्ड ब्रेक होता है तो उसके नतीजे में भी एनर्जी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है। और अगर नॉन लिविंग फैक्टर्स या नॉन लिविंग चीज़ों में जैसे कि बाइक और कार के अंदर हम फ्यूल डलवाते हैं, उसमें भी सी एच बॉन्ड होता है, वो ब्रेक होता है और वो भी ब्रेक होके क्या देता है, एनर्जी, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। वो जो एनर्जी देता है that is not ATP, वो एटीपी नहीं है, वो एनर्जी यूज़ हो जाती है बाइक्स को चलाने के लिए। तो हमने यहाँ पर अभी सिर्फ हम गो थ्रू कर रहे हैं, अभी हम इसके मेन थीम पे जाने वाले हैं। पहली बात हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि टीचर्स हमें कौन सी रेस्पिरेशन पढ़ा। देखिए रेस्पिरेशन की दो टाइप्स हैं, ऑर्गेनिज्मिक रेस्पिरेशन और सेलुलर रेस्पिरेशन। हमारे टॉपिक की हेडिंग्स रेस्पिरेशन है, लेकिन हम बेसिकली पढ़ा सेलुलर रेस्पिरेशन रहे हैं। ऑर्गेनिज्मिक रेस्पिरेशन क्या है, ये जो हम सांस लेते हैं, एयर अंदर जाती है, एयर बाहर जाती है, that is organismic respiration. This is also known as breathing, इसे ब्रीथिंग भी कहते हैं, सांस लेना। इसमें ऑक्सीजन या एयर का अंदर जाना इस कार्ड इनहेलेशन, और एयर का बाहर जाना इस कार्ड एक्सहेलेशन। तो हमारा टॉपिक ये नहीं है, इसलिए हम इसको ज़्यादा टच नहीं करेंगे। ये आपका टेंथ क्लास के फर्स्ट चैप्टर में आएगा, वहाँ पे आप इसको डिटेल से पढ़ेंगे। रेस्पिरेशन का जो मेन टॉपिक नाइन्थ क्लास के लिए है वो है cellular respiration. What is respiration in cell? Cell में रेस्पिरेशन क्या है? ग्लूकोज आपके सेल में एंटर हुआ, ब्रेक हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एटीपी बनाया। This is called cellular respiration. ये इतना छोटा नहीं है जितना यहाँ नज़र आ रहा है, हम इसको स्टेप बाय स्टेप डिटेल से पढ़ेंगे। अभी हम रेस्पिरेशन पे ही घूम रहे हैं। रेस्पिरेशन एनर्जी मेकिंग प्रोसेस है। फोटोसिंथेसिस फूड मेकिंग प्रोसेस था, इसमें एनर्जी बनती है, energy in the form of ATP, adenosine triphosphate. This act like as a bank. आपकी बॉडी का ये बैंक है, आप खाना खाते हैं, इसमें एनर्जी स्टोर हो जाती है। आपने कोई भी एक्टिविटी करनी है, इसमें से एनर्जी निकलेगी, यूज़ हो जाएगी। फिर आप खाना खाएंगे, फिर एनर्जी स्टोर हो जाएगी, फिर आपको ज़रूरत पड़ेगी, फिर आप इसको यूज़ कर लेंगे। It occurs in all living organism. बच्चों कंफ्यूज नहीं होना, फोटोसिंथेसिस तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म में नहीं होती थी, लेकिन रेस्पिरेशन सब में होगी, क्योंकि सभी को ज़िंदा रहने के लिए एनर्जी चाहिए। रेस्पिरेशन फोटोसिंथेसिस के रिवर्स है। हमने साबित किया फोटोसिंथेसिस में क्या हो रहा था, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर मिल रहे थे, लाइट एनर्जी मिल रही थी, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर मिले, लाइट एनर्जी मिली, ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनाए। रेस्पिरेशन ने ग्लूकोज ऑक्सीजन को यूज़ किया, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाए और एनर्जी बनाई। इसमें एनर्जी यूज़ हो रही थी, इसलिए इसे कहते थे एंडरगोनिक प्रोसेस। इसमें एनर्जी रिलीज हो रही है, इसलिए इसे कहेंगे एक्सरगोनिक प्रोसेस।
यहाँ पर ये लाइन लिखने का मकसद वर्क नीड्स एनर्जी, वर्क तभी होगा जब एनर्जी होगी और एनर्जी तभी होगी जब रेस्पिरेशन होगी। लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर तो रेस्पिरेशन होता है, इसी से मिलता जुलता एक प्रोसेस जो होता है वो हमारी कार और जहाँ भी इंजन चल रहा है, जहाँ भी फ्यूल या डीजल यूज़ हो रहा है, वहाँ पर भी एक ऐसा ही मिलता जुलता प्रोसेस हो रहा होता है, उसे हम कंबस्टन का नाम देते हैं। कंबस्टन में क्या होता है, फ्यूल के अंदर मौजूद कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक होते हैं, उसके नतीजे में एनर्जी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है। वो जो एनर्जी फ्यूल में बनती है वो उसके इंजन को मूव करवाती है, टायर्स को मूव करवाती है। हमारे अंदर ये एनर्जी एटीपी की फॉर्म में बनती है और वो एनर्जी हम लोग उठने, बैठने, चलने, बात करने के लिए, पलकें झपकने के लिए, सोचने के लिए, हर चीज़ के लिए यूज़ करते हैं। Respiration is oxidization of glucose. एक साइड पैच दिया हुआ है, बच्चों को कंफ्यूज नहीं होना। ऑक्सीडाइजेशन और रिडक्शन तो दोनों ही हो रही हैं, यहाँ भी ऑक्सीडाइजेशन और रिडक्शन हो रही है। मैंने जब फोटोसिंथेसिस पढ़ाया था तो मैंने बताया था यहाँ कैसे हो रही है, अब मैंने आपको दिखाया कि यहाँ भी हो रही है। ग्लूकोज की ऑक्सीडाइजेशन होती है, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। मुझे कैसे पता चला कि यहाँ ऑक्सीडाइजेशन हो रही है? देखिए यहाँ पर से हाइड्रोजन थी और यहाँ गायब हो गई। Loss of hydrogen is called oxidization. ये मैंने आपको पहले टॉपिक में पढ़ाया था, रिडॉक्स रिएक्शन में पढ़ाया था जब मैंने आपको फोटोसिंथेसिस पढ़ाया था। बहरहाल मैं इस पर एक डिटेल लेक्चर भी बनाने वाली हूँ सून। ऑक्सीजन जो है वो वाटर में कन्वर्ट हुई है, यहाँ पर हाइड्रोजन ऐड हुई है, this is called reduction. Loss of hydrogen is called oxidation, gain of hydrogen is called reduction. इसको रेस्पिरेशन को ऑक्सीडाइजेशन ऑफ ग्लूकोज कहते हैं, ग्लूकोज की यहाँ पे ऑक्सीडाइजेशन होती है। अच्छा, एक और बात भी मैं आपको बताना चाहूँगी कि रेस्पिरेशन जो है वो एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है। ये आपकी बुक के अंदर नहीं लिखा, लेकिन मुझे बात याद आ गई है। कैटाबॉलिक प्रोसेस, कैटा, कैटा का मतलब होता है कट होना, छोटे पीसेस में टूटना, बड़े मॉलिक्यूल का छोटे मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होना। जब मैंने फोटोसिंथेसिस पढ़ाई थी तो मैंने कहा था ये एक एनाबॉलिक प्रोसेस है, छोटे मॉलिक्यूल मिलके बड़ा मॉलिक्यूल बना रहे हैं, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल बना रहे हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, छोटे मॉलिक्यूल जो होते हैं वो बन रहे हैं बड़े मॉलिक्यूल से। ये जो बड़े मॉलिक्यूल्स हैं इनकी कैटा हो रही है। कैटा मतलब कटिंग होना, छोटे पीसेस में कन्वर्ट होना। बड़े मॉलिक्यूल्स छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, दिस इज कॉल्ड कैटाबोलिज्म। तो आप यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि दिस इज कैटाबॉलिक प्रोसेस। यहाँ पर कैटाबोलिज्म हो रही है, बड़े मॉलिक्यूल टूट के छोटे मॉलिक्यूल्स बना रहे हैं। तो आई थिंक आपको ये समझ आ गया है। अगर आपको इसमें से कुछ भी समझ नहीं आया तो अपने कमेंट में पूछ लेना है। बहरहाल हमारा टॉपिक कंटिन्यू है, मैं इसे कंटिन्यू ही रखूँगी, अभी मैं मज़ीद इसके बारे में एक्सप्लेनेशन करूँगी।